अब यहां पे जो क्लिफ है अंजुना में करली और सिवा वैली उस क्लिफ पे मैं खड़ा हुआ हूँ और इस क्लिफ से नीचे चलेंगे करली जो भी शैक है यहां पर चेक आउट करेंगे अंजुना बीच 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 करेंगे कैसे सिच्वेशन कैसा क्राउट बगरा है और रास्ता भी आपको दिखाऊंगा जहां से मैं आया हूँ अगर आप इस चैनल पर नहीं है जिससे आपको ऐसे ही आपको अपडेटेड वीडियो गुवा से मिलते रहें तो यह जो प्लेस है सामने से जहां पर जाना पड़ेगा और नीचे उतरना पड़ेगा बीच नीचे वीच आपके लिए और सामने यहां पे है कर्लीज तो अभी हम सिवा वैली की तरफ से नहीं चल रहा है हम चल रहे कर्लीज की तरफ से नीचे और क्लिफ पे है जैसा कि मैंने बताया और इस तरफ आपको राइट साइड में फुरा अंजुना बीस देखने को मिलेगा और यहां पे कुछ प्लेसे हैं वो भी आप जाके डिर्क्ली वॉक करके चक आउट कर सकते हैं तो इस देखें कितना प्यारा है बहुत ही है जैसा कि मैंने बताया और काफी अच्छा फील आता है यहां से तो यहां से आपको नीचे जाना होता है भी शैक के लिए तो हम चलते हैं नीचे काफी लंबी- तो अच्छा प्लेस है गाइस चकाउट करने के लिए एक बारी आप आ सकते हैं तो गाइस दो हिस्से यहां पर एक है यह नीचे वाला तो नीचे अभी हम चलेंगे पहले उपर डेक वाला जो हिस्सा है वो हम दिखा देते हैं आपको और वहां से व्यू दिखाने के एक बा प्यारा लगा हुआ है यहां पर अच्छी पार्डी होती है और यहां पर कुछ टेवल्स वगरा है तो एक बार ही उधर चलके हम व्यू देख लेते हैं म्यूजिक भी अच्छा रहता है राते पार्टी वगरा बहुत अच्छी रहती है तो कहीं न कहीं आपको बहुत अच्छा फील कराती है और काफी बड़ा है यह प्लेस बड़ एक बार हम पहले यहां से उपर से व्यू देखेंगे और नीचे चलेंगे तो यह कुछ नीचे काफी बड़ा और यह उपर का हिस्सा है जहांपे आप खानां वगशन वगरा और इस्तर भी यह एक पृघ दो के वागदा यहां मांटेन भी दिखेंगे तो काफी अच्छा व Picture करें नीचे नीचे भी चलके देखते नीचे काईसा फूब उब और अपको ₹You चैकाउट गरढ़ें धुवीडियो में डिस्कृप्षिपशन में डाल दुझत अभी ऊपर ऑई ब्ट कम पाफ़ी टाल दोंगा तो जिससे आपको अंदाजा मिल जांके मेन्यू का रेट्स वगरा क्या हैं और यहां पर पाटी का हॉल है जहां पर पाटी वगरा रात में चलती है और यहां पर डांस लो रहें तो ऐसा कुछ है यहां से और डेली बाटी होती है अल्मोस्स देली बाड़ी होती है और इंट्री चार्जेस भी काफी मिनिमाल रहते हैं तो अभी यहां से साइगले नीचे चलेंगे इस तरफ से नीचे आए अभी यहां से बीच की इंट्री होती है यह भी एक बार हम देख लेते हैं इंट्र करते हैं आपको राइट साइड में हुक का लख काउंटर मिल जाएगा और बागी सीटिंग्स मिल जाएंगी काफी बड़ा प्लेस है इसा नहीं छोटा बोड़ा प् है और मस लगता है ठीक है इतना अब अपना टाइम यहां पर अच्छे से इंजॉय कर सकते हैं और बार देखें आपे काफी बड़ा बार भी है और लाइब फिश वगारा भी यहां पर रहती है पूल डेबल पर गेम हंडेड रुपीस देके लिखा हुआ है अगर आप पू टाउजन वन हंडेड यह सब कुछ ऐसा है प्राउंस वगरावी मिल जाएंगे टाइगर प्राउंस 2200 रूपे के तीन पीस ओके पॉंप्लेट 1400 रूपे के तीन पीस पता नहीं तीन पीस है दो पीस है मालम नहीं है यहां भी है पुक का काउंटर अब यहां इस तरब के च की रहा होगा कैमरा मुझे पता है उतना जस्टिफाइं नहीं करता है तो आप फील कर पा रहूंगे थोड़ा बहुत तो अब यह थोड़ी दिर में बीच पर चलते हैं यहां पर एनधर भी शेक है थ्री एमिगोज करके यह देखे है एक और बीच यहां पर बाजू में ही थ्री एमिगोज और यह सामने कर लीज तो इस तरब भी थोड़ा वॉक कर लेता है और बीच पर चलेंगे सिवा वैली की तरब भी एक बार चलेंगे यह देखे है स्टैचू कितना प्यारा लाग हो है ना कि आई लव कर लीज करके लिखा हुए और यहां पर इनका यह वाला जो इससा है खाफी प्रीमियम है यहां पर यह सामने फ्रेंट सीटिंग्स वगरा है कुछ अब फोटो वगरा यह वीडियो वगरा हुँ आपके लिए यहां पर केंडल वगरा रेडियो के यह चाहें तो कुछ ट्रेम केजर और पर्चेस कर सकते हैं यह यह बेकरी तो आप चलते हैं भीश पर गाइस तुरंथ तुर तो हम गाइस पहुच चुके हैं भी भीश पे निची उतर की अबी मैं आपको Siwa Valley दिखाता हूँ यह जो दोनों प्लेस है Siwa Valley और यह घर ली चेक दोनों टेकनो एंट ट्रांस पार्टी के लिए बहुत फेमस है गाईस टेकनो एंट ट्रांस पार्टी इस इस सामने ब्लु आला आपको दिख रहा है Siwa Valley यह भी बीच शेक ही है लेकिन रात में पार्टी वगरा काफी अच्छी होती है वीकेंड में यहां पे भी उपर डेक वाला हिस्सा है एलिवेटेड और नीचे का भी किस्सा है जहां पर आप अपना टाइम इंजॉय गर सकते हैं बैठ सकते हैं बीच बैठ सकते हैं पहले आपको यहां का व्यू दिखाना चाहा रहा था तभी आज मैंने यह वीडियो किया तो देखें कुछ ऐसा भी शेक है सिवा वैली पार्डी इसके लिए फेमस है और कुछ ऐसा यह बीच व्यू है यहां पर सकून वाला इतना मचमच वाला नहीं है और यहां पर देखें बोट्स वगएरा भी आपको कुछ लोग वोटिंग के लिए जाते हुए कि छोटा सा भी जाता है अभी हाई टाइड है दोड़ा सा गाईच इसकी वज़ासे आपको यह जो रास्ता सामने दिख रहा है वो बंद हो चुका है थोड़ा सा ही है तो आप अगर उस तरफ जाना चाहेंगे तो काफी रॉक से होके जाना पड़ेगा अधर्वाइस ऐसे तो बीच काफी बड़ा हो जाता है और इसली यू कन वोग तो इसी रास्ते पर आगे मिल जाएंगे यह रास्ता मैं रेक्मेंड नहीं करूंगा आप में रोड़ चाहिए वह ज्यादा इसी रहेगा तो गाइज कल रात में मैं गया था मॉर्जिम रॉक वड़र रेसॉर्ट अपने फ्रेंड के साथ में मैंने दो बार आपको पीछी दिखाया है बहुत अच्छी पार्डी होती वीकेंड में आज भी संडे को पार्डी है तो आप चेकाउट कर सकते हैं टेक्नो पार्डी बह वहां पर चलती है तो कल मैं भी वहां पर तिंचार में तक था बहुत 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 अच्छा क्राउट था फॉर्णर्स खासकर बहुत ज्यादा थे और मॉर्जिम में अच्छी पार्डी आपको इंजॉय करने हैं दूर चेकाउट प्लेस पहले था रॉक वाटर रेसॉर् हम चल रहें उपर और फिर यह वीडियो खतम करेंगे अगर आप हैं नौध गवा में देन यू कन चेकाउट इस प्लेस एंड चेकाउट इस एरिया एस वेल तो अभी चलते हैं डारेक्ली उपर सामने कुछ बच्चे प्ले करते हुए तो अभी हम यहां से डिरेक्ट उपर चलेंगे और फिर यह वीडियो खतम करेंगे कि सब्सक्राइब यहां का कंप्लीट हो गया अभी हम चल रहें डिरेक्ली उपर और उपर चलने के लिए थोड़ी सी मेहनत आपको करनी वड़ेगी विकल्स एडिया काफी लंबी है है तो जल्दी जल्दी चलते हैं उपर सब्सक्राइब आपको यह वीडियो कमेंट करके जरूर बताएगा अगर आप इस चैनल पर नहीं है दन हिट थे सब्सक्राइब बटन गाइस आई तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक गुट केर अवसेल बी हैपी एंजॉई लाइप अपना और अपनों का ख्याल रखिये बाबाई